यहाँ पर डब्ल्यू आर chess master शतरंज के क्वार्टर फाइनल के दूसरे मुकाबले में भारत के अर्जुन एरिगैसी के सामने हैं भारत के ही Vidit गुजराती है। दोनों ही खिलाड़ी भारतीय शतरंज टीम के ओलंपियाड के स्वर्ण पदक जीतने के दौरान एक ही टीम में खेले हैं और अब आपस में खेल रहे हैं। यहाँ पर डब्ल्यू आर मास्टर्स के क्वार्टर फाइनल में जो भी जीतेगा वो जाएगा सेमीफाइनल। आपको बता दें कि दोनों के बीच जो पहला मुकाबला हुआ है क्वार्टर फाइनल का क्लासिकल मैच का, वो ड्रॉ रहा है और अब अर्जुन जो है वो सफ़ेद मोहरों से विश्व नंबर तीन अर्जुन एरिगैसी कोशिश करेंगे Vidit गुजराती के खिलाफ जीत दर्ज करने की, या फिर Vidit यहाँ पर जो है वो इस मैच को जीत करके सेमीफाइनल में कदम बढ़ाएंगे। देखना होगा। सेमीफाइनल में आपको बता दें कि इन दोनों खिलाड़ियों का मुकाबला आनंद और Praggnanandhaa के विजेता से होगा, आनंद और Praggnanandhaa के मैच के विजेता से। और यहाँ पर हाथ मिला दिए हैं, मतलब घड़ी भी चालू हो चुकी है और अब मैच भी शुरू होने वाला है। देखते हैं अर्जुन सफ़ेद मोहरों से क्या खेलते हैं। अर्जुन ने यहाँ पर ई फोर खेल के शुरुआत कर दी है खेल की, और Vidit गुजराती हमेशा की तरह फोकस करते हुए, ध्यान लगाते हुए, ये पिछले दो साल से हम देख रहे हैं Vidit में नया बदलाव आया है और उसका असर गेम पे भी बहुत कुछ दिखा है। देखते हैं Vidit पहले पानी पीते हुए और अपने स्कोर शीट पे चाल लिखते हुए यहाँ पर, या शायद स्कोर शीट को कंप्लीट कर रहे होंगे पहले नाम वगैरह। यहाँ पर ई फाइव खेल दिया है Vidit ने, ई फोर ई फाइव। देखते हैं गेम कैसे आगे बढ़ेगा। यहाँ पर अर्जुन जो है नाइट एफ थ्री तो खेलेंगे, ये बात तो तय है, लेकिन उसके आगे गेम किस तरह से बढ़ेगा। नाइट एफ थ्री होता हुआ बोर्ड पर। Vidit ने कई मौक़ों पर पेट्रॉफ का भी चुनाव किया है। नाइट सी सिक्स खेलते हुए यहाँ पर Vidit गुजराती, और यहाँ पर बिशप बी फाइव खेलते हुए अर्जुन, तो राय लोपेज होता हुआ यहाँ पर ओपनिंग में, और Vidit नाइट एफ सिक्स खेलते हुए। ओके, डब्ल्यू आर मास्टर शतरंज इस समय लंदन में हो रहा है। कैसल करते हुए यहाँ पर अर्जुन एरिगैसी, और बहुत ही लंबे समय बाद हम देख रहे हैं कि टॉप लेवल पर दो क्लासिकल मुकाबले एक ही दिन में खेले जा रहे हैं। यहाँ पर नाइट इंटू ई फोर होता हुआ, तो बर्लिन डिफेंस होता हुआ यहाँ पर, और Vidit यहाँ पर सॉरी Vidit ने खेला नाइट इंटू ई फोर और अर्जुन ने यहाँ पर डी फोर खेल दिया है। डी फोर खेल दिया है यहाँ पर अर्जुन ने। नाइट डी सिक्स जाते हुए यहाँ पर Vidit, और यहाँ पर बिशप को पीछे खींच लिया है बिशप ए फोर पर अर्जुन एरिगैसी ने। यहाँ पर हमने जो लाइंस देखी हैं, जैसे ई फोर मेन लाइन है, ई फोर खेलते हुए यहाँ पर Vidit, और इसका जो जवाब दिया जाता है स्पॉन को पिन करते हुए रुक ई वन करते देते हुए यहाँ पर अर्जुन। और अधिकतर हमने बहुत सारे मुकाबले देखे हैं ड्रॉ भी होते हुए इस तरह की लाइन में बिशप ई सेवन आता हुआ, और अब समय आ गया कि आपको अपने घोड़े को हटाना होगा। घोड़ा जाता हुआ नाइट ई फाइव पर सी सिक्स के नाइट को चुनौती देता हुआ यहाँ पर, और अगर आप एक्सचेंज करेंगे तो आप ई फोर का पॉन भी खो देंगे फिर उसके बाद। तो वही प्रोसेस है यहाँ पर, कैसल कर लिया है यहाँ पर Vidit ने, और अब ई फोर के पॉन पर शायद एक और प्रेशर जो है वो नाइट सी थ्री के जरिए आएगा। जी हाँ, नाइट सी थ्री बोर्ड पर आ चुका है और नेचुरल जो पोजीशन है आप देख सकते हो यहाँ पर। और अगर आपको इस पॉन को बचाना है तो एफ फाइव खेलना ही पड़ेगा यहाँ पर। और एफ फाइव खेल दिया है विदित ने और आप यहाँ पर बिशप एफ फोर आता हुआ ई फाइव के नाइट को सपोर्ट लगाते हुए एफ फोर के स्क्वायर को कंट्रोल करते हुए यहाँ पर नाइट इंटू ई फाइव मारा है। नाइट इंटू ई फाइव मार दिया है यहाँ पर विदित ने। डी इंटू ई फाइव होता हुआ, क्योंकि ई फोर का पॉन अब सेफ है, बट नाइट को तो मूव करना ही होगा। नाइट जाता हुआ यहाँ पर एफ सेवन पर और अर्जुन ने यहाँ पर बिशप बी थ्री खेल के एफ सेवन के नाइट को पिन किया है। ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग पोजीशन है। विदित ने अनपिन करते हुए अपने किंग को एच एट पर ले गए हैं और देखना ये होगा कि अर्जुन यहाँ पर कंटिन्यू, अर्जुन यहाँ पर अपना बिशप देते हुए एफ सेवन पर, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। रुक इंटू एफ सेवन हो चुका है बोर्ड पर और क्या अर्जुन क्वीन एच फाइव ले जाते हुए रुक रुक चुकी हैंगिंग है उस पर अटैक करते हुए यहाँ पर क्वीन ई एट हो सकता है, किंग एच एट होता हुआ, लेकिन यहाँ पर किंग जी एट खेल दिया है, किंग एच एट से जी एट पर खेल दिया है। और आप यहाँ पर नाइट डी फाइव आता हुआ, कहीं ना कहीं किंग साइड थोड़ा सा प्रेशर बनाने की कोशिश ज़रूर है। विदित ने यहाँ पर डी सिक्स खेला है क्योंकि इन फ्यूचर ये रुक भी इधर आ सकता है। और अपने दूसरे रुक को गेम में लाते हुए अर्जुन पहले कोई अटैक करने के पहले रुक को ए, रुक के डी वन यहाँ पर आ चुके हैं। बिशप ई सिक्स पर यहाँ पर आता हुआ और घोड़े को यहाँ पर चुनौती देते हुए यहाँ पर नाइट इंटू ई सेवन मार दिया है अर्जुन एरिगैसी ने। एक और मोहरा गेम से बाहर जाता हुआ, लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ पर क्वीन इंटू ई सेवन, उसके बाद ई इंटू डी सिक्स आ रहा है। एंड समहाउ आप देखिए यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पॉन जाएगा, E into D six, C into D six, और क्या रुक इंटू डी सिक्स यहाँ पर आ रहा है, रुक इंटू डी सिक्स भी यहाँ पर आता हुआ। अभी देखिए छः पॉन, दोनों के पास छः छः पॉन है। अब वो जो एक एक्स्ट्रा पॉन था वो अब जा चुका है बोर्ड से, लेकिन वाइट के पास थोड़ा प्लीजेंट पोजीशन है। यहाँ पर उन्होंने खेला है रुक ए डी एट एक्सचेंज करने के लिए और देखना होगा कि अर्जुन क्या करेंगे। रुक ई डी वन यहाँ पर आता हुआ एंड समहाउ आप देखिए बोर्ड पर तो राजा थोड़ा सा तो फंसा हुआ है यहाँ पर मोहरों की जो स्थिति है, जबकि वाइट के पीसेस काफ़ी फ्री दिख रहे हैं। रुक इंटू डी सिक्स यहाँ पर मार दिया है विदित ने। Now rook into D six खेलते हुए अर्जुन एरिगैसी। आप खुद देख सकते हैं ये मोहरे अभी रुक भी, ये क्वीन भी पीछे आ सकता है। और अगर आप देखें यहाँ पर इन्होंने खेला है पहले rook F eight and somehow pressure तो विदित के ऊपर स्लाइटली बिल्ड हो सकता है। Queen D one, the reason ये है आप देखिए कि इनके पीसेस और इनके जो पीसेस है आप दोनों को कंपेयर कीजिए, जगह किसके पास है।
और थ्रेट किसके हाथ में? और एक और चीज़ जो है वो यहाँ पर तीन पॉन है बजाय के दो पॉन के, तो एक पॉन मेजॉरिटी भी है। रुक ई एट खेल दिया यहाँ पर विदित ने और अर्जुन ने क्वीन डी फोर खेला है और ए सेवन के पॉन पर अटैक करते हुए जी सेवन पर भी नज़र है। और यहाँ पर ए सिक्स कर दिया है विदित ने। एंड now C four. अब अब यहाँ पर दबाव की बात यह है कि अगर आप कुछ ना करें तो थोड़ी देर में यहाँ से तो एक पास्ट पॉन निकलने लगेगा, तो आपको कुछ ना कुछ तो यहाँ पर करना होगा। क्वीन एफ सेवन गए हैं यहाँ पर विदित और सी फोर के पॉन पर हमला किया है। यहाँ पर अर्जुन ने बी थ्री करके कोई जल्दबाजी नहीं दिखाई, उन्होंने सिक्योर कर दिया है पोजीशन। और यहाँ पर क्वीन ई सेवन, रुक ई सेवन आते हुए, एंड स्टिल आप देखिए ये भी पॉसिबिलिटी है यहाँ जाकर के आप स्ट्रक्चर को ब्रेक कर सकते हैं। यहाँ पर रुक डी एट चेक दिया है खैर अर्जुन ने, रुक जाता हुआ पीछे ई एट पर। एंड देखते हैं अगली चाल क्या होगी यहाँ पर। और बिशप ई फाइव खेल दिया है अर्जुन ने, जी सेवन पॉइंट पर अटैक था, जी फाइव खेला है यहाँ पर। क्या क्वीन ई सेवन खेल के बचाया जा सकता था इस पोजीशन को, क्योंकि जी फाइव शायद राजा और कमजोर हो चुका है यहाँ पर। और क्या यहाँ पर प्रॉब्लम है? यहाँ पर अर्जुन ने एच फोर खेला है, पोजीशन को तोड़ने की तैयारी है। अब आप एफ फोर नहीं चल सकते हो यहाँ पर क्योंकि ई फोर मर जाएगा, और अगर आप ये पॉन मारने के लिए जाते हो यहाँ पर तो queen E three queen G five बहुत डेंजरस हो सकता है। उन्होंने पॉन मार दिया है जी इंटू एच फोर। और देखते हैं कि अर्जुन की अगली चाल क्वीन डी टू आते हुए वही जी फाइव का आइडिया है, जी फाइव पर आने वाले हैं। राजा की स्थिति काफ़ी ख़राब हो रही है, डार्क स्क्वायर ख़राब है और यहाँ पर आप इसको भी नहीं मार सकते क्योंकि क्वीन है यहाँ पर और उन्होंने एफ फोर दिया है। बट क्या बिशप इंटू एफ फोर सीधा मारा जा सकता है? Yes, bishop into F four. देखते हैं कि विदित क्या करेंगे, लेकिन उनके राजा की स्थिति तो बहुत ख़राब हो गई है और प्यादे भी सारे अलग अलग हो गए हैं। कहीं ना कहीं वो जो स्पेस का प्रॉब्लम था उसको बहुत ही एक उम्दा तरीके से बनाया है यहाँ पर अर्जुन ने, पता ही नहीं लगा कि गेम कब हाथ से चला गया। क्वीन ई सेवन और आप शायद क्वीन एंड गेम पे भी जा सकते हैं। Yes, rook into E eight, queen into E eight, opposite colour bishop है, लेकिन पोजीशन काफ़ी ख़राब नजर आ रही है यहाँ पर। देखते हैं कि अर्जुन कंटिन्यू कैसे करेंगे। बिशप एच सिक्स जाते हुए क्वीन जी फाइव का थ्रेट है यहाँ पर, क्वीन डी फोर का थ्रेट है यहाँ पर, बहुत सारे थ्रेट हैं। विदित के लिए राजा को सेफ गार्ड करना थोड़ा मुश्किल है। जी फाइव के स्क्वायर को कंट्रोल किया है क्वीन ई सेवन खेलते हुए, बट यहाँ पर पीछे जाने के कई रास्ते हैं। क्वीन एफ फोर यहाँ पर आता हुआ, क्वीन बी एट का थ्रेट है अब, और ये मुश्किल स्थिति में यहाँ पर विदित विदित ने खेल दिया यहाँ पर बिशप डी सेवन देखिए अपोजिट कलर बिशप है लेकिन क्वीन साथ में है, तो इनिशिएटिव जिसके पास है उसको फ़ायदा होगा क्योंकि वो दूसरे रंगों पे भी अटैक करेगा और वो संभालना थोड़ा मुश्किल होगा। बिशप जी फाइव यहाँ पर, यहाँ पर क्वीन ई सिक्स खेल दिया है Vidit ने। अभी वो उम्मीद में तो होंगे कि किसी तरह से कुछ अगर मौका बन जाए और इस मैच को बराबरी पे लाया जा सके। बिशप इंटू एच फोर और अब एक पॉन अप हो चुके हैं यहाँ पर अर्जुन बोर्ड पर। यहाँ पर एक और पॉन सेक्रीफाइस दिया है ई थ्री करके, ई थ्री करके पॉन सेक्रीफाइस दिया है, बट क्या ये काम कर रहा है? क्या कोई परपेक्चुअल ढूंढने की तैयारी है यहाँ पर Vidit की? यहाँ पर अर्जुन सोचते हुए, लेकिन अर्जुन ने कर दिया एफ थ्री। ये कमाल की चाल है, ये कमाल की चाल है क्योंकि क्योंकि वो पॉइंट डी टू ई टू पे पहुंच जरूर गया है, लेकिन बिशप ई वन से स्टॉप हो रहा है, बिशप ई वन से स्टॉप हो रहा है, बिशप ई वन। और आप देखिए कि अगर ये पॉन मर गया तो फिर दो पॉन अप हो जाएंगे अर्जुन बोर्ड के ऊपर। Queen B six check, queen B six check है। देखते हैं कि अर्जुन कहां पर जाते हैं अपने राजा को। किंग को गए हैं यहां पर एच टू पे और अब कोई चेक नहीं है, अब कोई भी चेक नहीं है और ये पॉन पर खतरा तो अब रहने वाला है, इसको आप कैसे बचाएंगे? उन्होंने खेला है queen G six, queen G six और यहाँ पर queen D two double attack, pawn के ऊपर भी अटैक और बिशप पर भी अटैक, दोनों को एक साथ बचाना जो है वो मुश्किल काम है। बट क्वीन शायद ई सिक्स खेलना पड़े, क्वीन ई सिक्स खेल दिया है यहाँ पर। बट नाउ अब एक और तरीका है, king G one king F two, वो हिलाते हुए किंग जी वन आता हुआ, और डार्क कलर से आप अगर आप चेक देते हैं तो बिशप एफ टू भी आ रहा है। यहाँ पर उन्होंने खेला है Vidit ने बी फाइव। क्या अर्जुन यहाँ पर एक्सचेंज कर देंगे? अर्जुन ने मना कर दिया, अर्जुन ने बोला मैं पास्ट पॉन बढ़ूंगा, उन्होंने सी फाइव खेल दिया यहाँ पर। आ, Vidit खेलते हुए ए फाइव और समहाउ को चांसेस ढूंढ रहे हैं कि कोई गलती हो जाए, क्वीन ई थ्री वगैरह चेक हो जाए, लेकिन अर्जुन किंग एफ टू आ चुके हैं अब। और Vidit के लिए स्थिति जो है मेरे ख्याल से पहले से काफ़ी ख़राब होती जा रही है। अब पॉन को खेल दिया है बी फोर के स्क्वायर पर and now I think time आ चुका है कि even queen into E two के बाद आ, ये स्थिति काफ़ी ख़राब हो जाएगी। देखते हैं अभी क्या खेलते हैं। खैर अर्जुन ने पहले क्वीन जी फाइव चेक दिया है, इस ये क्यों करना चाहते हैं? यहाँ पर कुछ तो हो रहा होगा। आ, किंग को आते हुए यहाँ पर एफ सेवन पर अर्जुन क्वीन एफ फोर चेक देते हुए, और यहाँ पर किंग जी सिक्स आए हैं यहाँ पर Vidit. क्या अचीव करना चाहते हैं अर्जुन लगातार चेक दे करके क्वीन जी थ्री चेक, यहाँ पर किंग एफ सिक्स खेलते हुए विदित, यहाँ पर क्वीन सी सेवन जाते हुए। अब आइडिया उनका क्लियर है कि ये जो पास्ट पॉन है उसको डेंजरस बनाने में जुट गए हैं। क्वीन आता हुआ यहाँ पर डी फाइव पर, और क्या समय आ गया ई टू के पॉन को मार देने का, या फिर कुछ और खेलेंगे यहाँ पर। यहाँ पर क्वीन ए फाइव मार दिया। अभी आप देखिए ये खूबसूरत चाल थी है यहाँ पर, और ज़रूरत पड़ने पे ए फाइव भी मर ही रहा था तो वो ए फाइव भी मार लिया है। और अब यहाँ पर queen D four check, king E two, और आप देखिए बोर्ड पर तीन पॉन अप हो चुके हैं अर्जुन। कमाल का चेस खेला उन्होंने यार, पता ही नहीं लगा है कि किस तरह से गेम को अपने नियंत्रण में ले लिया। Queen E five check, king F one यहाँ पर, बिशप आता हुआ यहाँ पर एफ फाइव पर, और क्या बी फोर का पॉन भी अब फॉल होने वाला है। यहाँ पर queen into B four, four pawn downs, bishop D three check दिया यहाँ पर। अर्जुन जाते हुए किंग एफ टू चेक नहीं आने का पूरा इंतजाम करते हुए क्वीन ई टू चेक आ भी जाए तो उसके बाद किंग जी थ्री जा रहा है, और उसके बाद चेक देना बहुत ही मुश्किल है। मेरे ख्याल से पूरी तरह से गेम नियंत्रण से बाहर, और यहाँ पर विदित ने रिजाइन कर दिया है। और देखिए किस तरह से यहाँ पर ओपनिंग खेली थी आ, अर्जुन एरिगैसी ने, खासतौर पे ये देखने लायक बात थी यहाँ पर। और उसके बाद धीरे धीरे पोजीशन को प्लस किया। यहाँ पर आप देखिए कि ऐसा लगा कि दबाव बनना शुरू हुआ विदित के ऊपर, यहाँ तक पोजीशन बराबर थी, लेकिन फिर ये जब उन्होंने एक साइड से पॉन प्रेस किया और ये जो मूव आया बिशप ई फाइव, जो उनको जी फाइव चला उन्होंने, यहाँ पर शायद क्वीन ई सेवन भी खेल सकते थे, बट सम हाउ इसके बाद गेम जो है वो नियंत्रण से बाहर जाता चला गया और पोजीशन को संभालने के लिए विदित को और सेक्रीफाइस देने पड़े पॉन्स के, लेकिन अर्जुन कभी भी गलत नहीं हुए और उन्होंने एक्यूरेट खेलते हुए जो है ये गेम अपने नाम किया। और इस जीत के साथ ही आपको बता दूं कि लाइव रेटिंग में भी अर्जुन की यात्रा अट्ठाईस सौ की तरफ एक बार फिर से शुरुआत उसकी हो गई है और एक बार फिर से सत्ताईस सौ करीब करीब चौरानवे के करीब जो है यहाँ पर अर्जुन एरिगैसी पहुँच चुके हैं।